pakistan से तकरीबन पाँच महीनों के बाद भारत लौट आने के बाद अंजू लगातार चर्चा का विषय बनी हुई है। मालूम हो कि इक्कीस जुलाई के दिन anju pakistan पहुंच गई अपने प्रेमी nasrullah के पास, जहां पर उसने धर्म परिवर्तन कराया और निकाह रचा लिया। लेकिन वह साथ छोड़कर पहुंची, धोखा देकर पहुंची अपने पति अरविंद और अपने दोनों ही बच्चों को। जिसके बाद से देखा जाए तो अंजू आलोचनाओं का सामना कर रही है, विवादों से घिरी हुई है। ऐसे में अब अंजू ने एक बार फिर से चुप्पी तोड़ दी है और उसका कहना साफ तौर पर रहा है कि लोग मुझे नज़दीक से समझ पाएंगे अगर मेरी कहानी को सुनेंगे। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि अंजू ने साफ तौर पर अब बता दिया है, अपने एक इंटरव्यू में अंजू ने साफ तौर पर बताया है कि आखिरकार उसने ऐसा क्यों किया, किस तरह से अंजू की परवरिश हुई, किस तरह से अंजू की शादी हुई और शादी के बाद उसने कैसे यहाँ पर अपने पति के साथ जिंदगी बिताई। और अब देखा जाए तो अंजू की जब, अ, फेसबुक के ज़रिए जो दोस्ती हुई nasrullah के साथ, तो उसके बाद से वह किस तरह से उसके, अ, प्यार में पड़ती चली गई। अब अंजू ने यहाँ पर पूरी ही कहानी सुना दी है अपने इंटरव्यू में और अंजू का साफ तौर पर कहना है कि जो लोग आज उन्हें बुराई दे रहे हैं, उनकी आलोचना कर रहे हैं, उनको लेकर अंजू का कहना साफ तौर पर रहा है कि लोग मुझे समझ पाएंगे यदि शुरुआत से लेकर अब तक मेरी कहानी सुनेंगे। तो आपको बताते हैं इस खास रिपोर्ट के जरिए कि आखिरकार अंजू क्या कुछ कहती हैं अपने परिवार के लिए, कैसे उनकी शादी हुई, कैसे वह अरविंद के साथ शादी के बंधन में बंध गई और, अ, वह, अ, nasrullah से किस तरीके से मुलाकात की। अब ऐसे में देखा जाए तो अंजू का यहाँ पर क्या कुछ अहम फैसला होगा आने वाले समय में, इसको लेकर अंजू ने अब पूरी की पूरी प्लानिंग भी बता दी है। सुनिए जरा।
21 जुलाई के दिन भारत से pakistan पहुंच गई अंजू अपने प्रेमी nasrullah के पास, जहां पर उसने धर्म परिवर्तन कराया और प्रेमी nasrullah से निकाह रचा लिया। लेकिन जब वीजा समाप्त हो गया तो अंजू भारत वापस लौट आई। 29 नवंबर के दिन हिंदुस्तान वापस लौटी अंजू और अब वह दिल्ली में है। अंजू अपने बेटे एरोन से मुलाकात कर चुकी है, वहीं बेटी के संपर्क में भी बनी हुई है। अंजू को लेकर ये कहा गया कि वह pakistan से भारत तो लौटी है, लेकिन कानूनी प्रक्रियाओं के मुताबिक वह एक याचिका दायर करेगी दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में और अपने पति अरविंद को तलाक देगी और अपने दोनों ही बच्चों को लेकर pakistan वापस लौट जाएगी। लेकिन अब अंजू ने अपने एक इंटरव्यू में तमाम राज खोल दिए हैं। अंजू ने बताया है कि आखिरकार उसकी प्लानिंग क्या है। अंजू ने अपनी शुरुआत से लेकर अब तक की कहानी बताई है। उसने बताया है कि आखिरकार वह pakistan अपने प्रेमी nasrullah के पास क्यों पहुंची, आखिरकार उसने पति अरविंद का साथ क्यों छोड़ दिया।
अंजू का कहना रहा कि अगर लोग मेरी कहानी सुनेंगे तो मुझे आ, समझ पाएंगे, क्योंकि शुरू से लेकर अब तक मुझे लोगों ने गलत ही समझा है। अंजू का कहना है कि उनके पिता ग्वालियर के रहने वाले हैं, जबकि मां यूपी के जालौन की रहने वाली हैं। उनके नाना सरकारी कर्मचारी रहे थे। वो बचपन से ही नाना नानी के साथ रही। बाद में जब वह सत्रह साल की हो गई तो पिता गया प्रसाद थॉमस ने उनकी शादी अरविंद से करवा दी। उस समय उन्हें बिल्कुल भी समझ नहीं थी, क्योंकि वो शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी और घर वालों ने अपनी पसंद के लड़के से उनकी शादी करवा दी। 2007 में शादी के बाद वो अरविंद के साथ नोएडा आकर बस गईं। यहाँ अरविंद प्राइवेट जॉब करने लगे। शुरू से ही उन दोनों के बीच नहीं बनती थी। कारण ये रहा कि अरविंद के घर वालों ने उनसे कई बातें छुपाई थी। दोनों दोनों की फिर एक बेटी हुई। बेटी होने के बाद अरविंद के साथ उनकी नहीं बनी। वो काफी परेशान रहने लगी। फिर अरविंद के साथ वह राजस्थान के अलवर जाकर बस गई। यहाँ पर उनका ससुराल भी था। अरविंद भी यहाँ पर नौकरी करने लगे। अंजू का कहना रहा कि अरविंद के घर उनके पिता और दो भाई थे। कुछ समय बाद वह अरविंद के साथ अलग घर में रहने लगी। यहाँ फिर एक महिला टीचर से अंजू की मुलाकात हुई। उस टीचर ने अंजू की नौकरी तक लगवाई। आ, उस टीचर ने आ, अंजू की नौकरी अपने साथ प्री नर्सरी स्कूल में लगवा दी। नौकरी के साथ साथ अंजू घर में ढाई साल की अपनी बेटी को संभाला करती थी और फिर इसके बाद कुछ सालों बाद अंजू ने एक बेटे को जन्म दिया। अरविंद के साथ वो मुश्किल से छह साल रही, फिर वो अलग ही रहने लगी क्योंकि दोनों की आपस में नहीं बनती थी। अंजू का कहना रहा कि इसके बाद उन्होंने कई नौकरियां बदली, कई रिसेप्शनिस्ट तो कभी टीचर की नौकरी की। social media वो इतना चला चलाया नहीं करती थी, लेकिन एक जगह नौकरी के चलते उन्होंने फेसबुक चलाना शुरू कर दिया। उस दौरान 2019 में उन्हें nasrullah की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई। अंजू ने बताया कि उन्होंने भी nasrullah की फ्रेंड रिक्वेस्ट स्वीकार कर ली। तब nasrullah ने बताया कि उन्हें कुछ हेल्थ इशू हैं, इसी को लेकर उन्होंने मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, क्योंकि मैं भी उस समय हेल्थ संबंधित एक कंपनी में काम किया करती थी। पहले तो मुझे pakistan का नाम सुनकर हैरानी हुई। मुझे लगा कि शायद ये मुझसे झूठ बोल रहे हैं, लेकिन बाद में उन्होंने अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स मुझे दिखाए, तब मुझे उन पर यकीन हुआ। अंजू का कहना रहा कि मैंने फिर nasrullah से कॉन्टैक्ट नंबर मांगा। हमारी एक हफ्ते तक पहले हेल्थ इशू को लेकर बात हुई। मैंने उन्हें कहा कि ट्रीटमेंट के लिए उन्हें भारत आना होगा, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाया। मगर हम दोनों की दोस्ती गहरी जरूर हो गई। इसी तरह हमारे बीच प्यार हुआ। हमने मिलने के बारे में सोचा। मेरी पंद्रह साल की बेटी को ये पता था कि मैं nasrullah से बात करती हूँ और कभी भी pakistan जा सकती हूँ। मैं इक्कीस जुलाई को pakistan गई। अगर मैं सच बोलकर जाती तो कोई मुझे वहां जाने नहीं देता। मैंने nasrullah से शादी जरूर करनी थी, लेकिन इतनी जल्दी नहीं। मगर मीडिया में मुझे लेकर ऐसी खबरें चलाई गई वो आ, कि मुझे वहां nasrullah से शादी करनी पड़ गई। मैं भारत बारह दिन बाद ही आ जाती, लेकिन मेरी बात कोई सुन नहीं रहा था। सभी मुझे गलत ठहरा रहे थे, इसलिए मैंने उस समय वहीं रहना ठीक समझा। मैंने पच्चीस जुलाई को ही nasrullah से निकाह कर लिया था।
अंजू का कहना ये रहा कि बस मेरी गलती ये है कि मैंने अरविंद से बिना तलाक लिए nasrullah से निकाह रचा लिया। अगर मेरी तरफ से देखें तो मैं आ, और अरविंद तो कब से अलग रह रहे हैं। मैंने दिल से तो nasrullah से शादी की है, वहाँ मुझे बहुत प्यार मिला। मैं शुरुआत में nasrullah की मौसी के घर में रहा करती थी, बाद में nasrullah के घर में रहना शुरू कर दिया। मैं पूरे चार महीने आठ दिन pakistan में रही हूँ। अभी भारत आई हूँ क्योंकि बच्चों की मुझे याद आ रही थी। nasrullah मेरे बच्चों को अपनाने के लिए तैयार है। अगर बच्चे मेरे साथ pakistan चलना चाहेंगे तो हम वहीं सेटल हो जाएंगे, लेकिन अगर बच्चे भारत में रहना चाहेंगे तो मैं भी उनके साथ यहीं रहूंगी। nasrullah हमसे मिलने भारत आते रहेंगे। अंजू का कहना साफ तौर पर रहा है कि आखिरकार अब उसकी आगे की प्लानिंग क्या है और किस तरह से वह अरविंद से अलग हो गई। अंजू ने यह तक बताया कि फिलहाल मैं अरविंद और nasrullah दोनों की पत्नी हूं। अरविंद ने मेरे ऊपर जो केस किया था वो वापस ले लिया है। हम जल्द ही तलाक ले लेंगे। मेरी उनसे बात होती है फोन पर। मैंने दिल से तो nasrullah से ही शादी की है, मैं उन्हीं के साथ रहूंगी आगे भी। मैं उन्हें प्यार से खानू कहकर बुलाती हूँ। खानू जल्द ही मुझसे मिलने भारत आएंगे। फिलहाल मेरी उनसे बात कम हो रही है क्योंकि ये समय मैं सिर्फ अपने बच्चों को देना चाहती हूँ। nasrullah भी इस बात को बखूबी समझते हैं। तो फिलहाल देखा जाए, अंजू ने अपने एक निजी इंटरव्यू में इन बातों का खुलासा किया है और अंजू ने साफ तौर पर बताया है कि पति अरविंद के साथ उनका रिश्ता कैसा रहा है और लंबे वक्त से ही दोनों एक दूसरे से अलग रह रहे हैं। अब आने वाले समय में देखना होगा कि अरविंद अंजू के साथ इस टूटे हुए रिश्ते को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि बहुत ही कम उम्र में अंजू की शादी अरविंद से हो गई, लेकिन बिना उनकी परमिशन के। अब आने वाले समय में देखना होगा कि आखिरकार अंजू के एक्स पति अरविंद का क्या कुछ अहम फैसला होता है, तलाक लेंगे या फिर नहीं। आखिरकार यहाँ पर अंजू की इन बातों को वह स्वीकारेंगे या फिर नहीं।
आपने सुना कि किस तरीके से अंजू ने अब अपने इंटरव्यू में ये तमाम बड़े खुलासे कर दिए हैं। तो आने वाले समय में अब ये देखना होगा कि अंजू जो अपने बेटे से मुलाकात कर चुकी है एरॉन से, और बेटे का कहना साफ तौर पर रहा है कि उसे अपनी माँ अच्छी लगती है, माँ के साथ ही वह रहना पसंद करेगा। दूसरी ही तरफ अंजू की फ़ोन पर बातचीत हो रही है अपनी बेटी से और उसका जो एक्स पति है अरविंद से भी। अरविंद के तेवर नरम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। वैसे, वैसे तो अरविंद ने अंजू के खिलाफ और नसरुल, nasrullah के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई थी, लेकिन अब वह शिकायतों को वापस लेते हुए नजर आ रहा है। तो आने वाले समय में ये देखना होगा कि जो anju pakistan वापस जाने का दावा कर रही थी, वो अंजू अब यहाँ पर कह रही है कि बच्चों का जो फैसला होगा वह वही करेगी। पहले वह अपने बच्चों के फैसले को प्राथमिकता देगी, इसके बाद ही वह कोई दूसरा अहम फैसला लेती हुई नजर आएगी। तो देखना यहाँ पर यह होगा क्या आपसी सहमति से एक बार फिर से अरविंद के साथ अंजू रहना पसंद करेगी या फिर तलाक देगी, या फिर अंजू भारत में ही रहती हुई नजर आएगी अपने बच्चों के लिए, या फिर anju pakistan की तरफ रुख करेगी या फिर दुबई की तरफ। ये देखना काफ़ी ज़्यादा अहम हो चुका है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9news।